पल्लवी और अर्नव आए करीब दंगल टीवी के पॉपुलर शोहर बहू की यही कहानी सासुमा ने मेरी कदर न जानी में मनुरंज़क ड्रामा चल रहा है और आज आप देखेंगे कि पुर्शतम शास्त्री यानि अर्नव के पिता जी अर्नव को कहते हैं कि दामा जी के विदेज जाने की सारा खर्चा पल्लवी का ही परिवार उठाएगा वही पल्लवी देर रात 21 किलो बूंदी के लड्डू बना रही होती है और तभी अर्नव आता है और उसे पूछता है कि वो इतने रात को क्यों बना रही है इस पर पल्लवी बताती है कि मम्मी जी ने उसे लड़ू सुबह तक बनाने के लिए कहा है क्योंकि वो मंदिर में चड़ाए जाएंगे वहीं पल्लवी को अकेला देख अर्नव भी उसके साथ लड़ू बनाने लगता है और फिर सुबह बबली देवी बूंदी के लड़ू देख कर चौक जाती है लेकिन वो खुश हो जाती है कि उसकी बहुने बड़े अच्छे लड़ू बनाये हैं और उसका मान बढ़ेगा से बचा लेती है लेकिन उसके खुद के पैर पर लग जाता है और फिर अर्नव उसे उठाकर बैड पर बैठाता है और उसे आइस लगाता है और दोनों में रोमैंटिक सीन क्रियेट हो जाता है फिर पलवी सर्वगुन संपन प्रदियोगता के लिए पहुच जाती है और वहां उसे उसकी मा और उसकी ननद जिल्मिल भी दिखाई दे देते हैं जो प्रतियोगिता में भाग लिए हैं वहीं होस्ट गेस्ट को बुलाते हैं और ये गेस्ट कोई और नहीं बलकि पलवी के ससूर पूर्शोत्तम शास्त्री और सासुमा बवली देवी ही होते हैं तो कैसे लेगी पलवी प्रतियोगिता में भाग अपने राई कमेंट्स में बताए तब तक देखते रहें IWM बस